નમો અરિહંતાણં નમો સિદ્ધાણં નમો આયર્યાણં નમો ઉવજ્ઝાયાણં નમો લોએ સવ્વસાહુણં એસો પંચણમુકારો સવ્વપાવપણાસણો મંગલાણં ચ સવ્વેસિં પરમં હવૈ મંગલમ. ॐ નમો અરિહંતાણં. મહાદેવ્યા કુક્ષિરત્नं શબ્દજીતર્વાત્મજં Rajchandra म् અહં વંદે તત્વલોચનદાયકં પ્રભુતત્વલોચનદાયકम्. પરાત્પર ગુરુવે નમઃ. પરંપરાચાર્ય ગુરુવે નમઃ. પરમ ગુરુવે નમઃ. સાક્ષાત પ્રત્યક્ષ સદ્ગુરુવે નમો નમઃ. અનંત અનંત ભાવ ભેદથી ભરેલી ભલી અનંત અનંત નાય નિક્ષેપે વ્યાખ્યાની છે. સકળ જગત હિત કારિણી હારિણી મોહ તારિણી ભવાબ્ધિ મોક્ષ ચારિણી પ્રમાણી છે. ઉપમા આપ્યાની જેને તમારા ખવિતે વ્યર્થ આપવાથી નિજ મતિ મપાઈ મેં માની છે. અહો Rajchandra બાળ ખ્યાલ નથી પામતાય જીનેશ્વર તણી વાણી જાણી તેણે જાણી છે. ગુરુરાજ તણી વાણી જાણી તેણે જાણી છે. ઓ જય સદગુરુવંદન, જય જય। स्वाध्याय श्री Aatmabodh Shatak गाथा तैतालीस फोर्टी थ्री। कुछ रचनाएं विशिष्ट धन्य समय में बनती हैं जो बहुत से जीवों को बहुत से काल तक अपने भावों को पवित्र करने में उपयोगी होती है। ऐसी रचनाओं में ये सिद्ध पूजा है। जुगल जी की ये सिद्ध पूजा और वो देवशास्त्र Guru की पूजा, अलका दीदी की राम भगवान की पूजा और त्रय जिनेंद्र की पूजा, Shrimad जी का अपूर्व अवसर और बीस दोहरा, जुगल किशोर मुख्तार की मेरी भावना और इन माता जी का ये Aatmabodh Shatak, ये ऐसी कुछ रचनाएं हैं जो कोई धन्य पलों में लिखी है और इतने भाववाही हैं कि आप कितनी भी बार उनको करो तो आप कभी बोर नहीं होंगे। हाँ, वैसे बहुत हैं, पर ये तो मेरे को जो ज़्यादा इफेक्ट करी, ऐसे तो अपन किसी को ऐसा नहीं कह सकते कि दूसरे उससे कम है, पर अपने ध्यान में जितने हैं उसमें से इतना भावपूर्ण है शब्द संयोजन, छंद, और जितनी बार करो उतनी बार नए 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 भाव आते। हम उन सब के आभारी। हाँ, वो कोई ऐसे ये सब बुद्धिपूर्वक नहीं होता है, कभी के कभी ये बुद्धिपूर्वक नहीं होते हैं, ये सब ऑटोमेटिक ये सारा होता है। हाँ हाँ, पर दूसरों के लिए ये तो दिव्य ध्वनि भी पुद्गल का वचन ही है, पर दूसरों को कल्याणकारी। चलो, हाँ, आत्मा के भाव है उसमें, और सदियों तक जीवों के भावों को पवित्र करने का सामर्थ्य है ऐसे काव्यों में। 43 फिर से बोलते हैं एक बार, બધા સાથે લઈશું।
कर्म उदय को जीत आत्मा निज स्वरूप में लीन रहे, उपादान को जागृत करके नहीं निमित्ताधीन रहे। राग द्वेष भावों को तज कर नूतन कर्म विलीन करे। जिनवर कहते विजित मनावह मुक्ति रमा को शीघ्र वरे। जिनवर कहते विजित मनावह मुक्ति रमा को शीघ्र वरे। तो कर्म उदय को जीत आत्मा निज स्वरूप में लीन रहे। कल कर्म को उदय को जीतना कैसे, उसकी चर्चा की थी कि जब वो उदय में आए उस समय कोई प्रतिक्रिया करना नहीं, जैसा आया है वैसा उसको जाने दो और समता भाव में रहो। इसका नाम कर्म का उदय कहलाता है। फिर कुछ वो औषधि वगैरह की बातें चल रही थी, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है। हम गृहस्थ जीवन में हैं तो यथा योग्य दवाई अपने को कराना। जब यहाँ से ये Aatmabodh Shatak है और ये सब निश्चय को दृष्टि में रख करके किया जाता है। और जब मैं बोलता हूँ तो मेरे ख्याल में मुनि ही रहते हैं, मेरे दिल में मुनि ही रहते हैं। आप सब बैठे हो ना, वो मेरे ख्याल में नहीं रहता है इस समय, इसलिए मैं जो बोलता हूँ ना वो उसके हिसाब से ही बोलता हूँ सारी, ताकि अपने जीवन में थोड़े कड़क हो अपन। बाकी तो गृहस्थ दशा में जो व्यवहार करना पड़ता है, जो योग्य है वो सब करना। इसके लिए Krupaludev के सात सौ बहत्तर, सात सौ चौहत्तर, सात सौ चौहत्तर ये पढ़ना तो अपने को बहुत विशेष इसमें से शिक्षा मिलेगी। बहुत ही वैज्ञानिक ढंग से व्यक्ति को असाता के उदय में किस प्रकार से बैलेंस रखना, औषधि आदि लेनी भी सही, किस प्रकार की औषधि आदि लेनी, वो सब बताया उन्होंने। तो उससे बहुत सावधानी अपने आ जाती है, क्योंकि कोई भी गुण अपना नहीं छोड़ता है। औषधि लेते हैं अपन तो औषधि अपना गुण नहीं छोड़ती है, और वो जिस प्रक्रिया से बनाई है वो भी अपना गुण नहीं छोड़ता है, वो क्रिया भी, दोनों का फल मिलता है। एग्जाम्पल, किसी को सांप ने काटा, अब उसको जहर उतारना है। अब जहर कैसे उतारोगे आप? जहर देके है, क्योंकि जहर देके जहर उतारा जाता है। तो वो क्या करेंगे, डॉक्टर के पास जाओगे तो वो क्या करेगा, जहर का इंजेक्शन लगाता है। लगाता है कि नहीं लगाता? वो जहर कहाँ से आया है?
वो जहर आया कहाँ से? तो या तो आप केमिकल से जहर बनाओ, एक तो जहर बनाने का ये तरीका है, अलग अलग प्रकार के केमिकल डाल करके उस जहर बनाओ उसको। और दूसरा तरीका ये है कि जानवरों के जैसे सर्प है, सर्प के जहर बनता है तो उसका जहर निकालो आप उनको मार करके, तो जो जहर जानवर को मार करके निकाला है उससे आपका ट्रीटमेंट हुआ है, तो क्योंकि जहर है वो जहर को काटने का काम करता है, इसलिए उस जहर से आपका जहर उतर तो जाएगा, अगर वो कर्म बंध शिथिल हो तो उतरेगा, नहीं तो वो भी नहीं उतरेगा। वो तो बंध के समय ही ऐसा पड़ जाता है कि शिथिल हो तो औषधि काम करती है, शिथिल नहीं हो तो औषधि काम नहीं करती है उसकी। तो अगर आपका बंध पहले से शिथिल है तो उस सर्प के विष से आपका विष उतर जाएगा, आपको जो सर्प ने काटा है। परंतु जिस पद्धति से वो विष उत्पन्न हुआ है उसका फल भी आपको लगेगा, उसका विपाक भी आपको लगेगा। आपको भले पता है कि नहीं है वो अलग बात है, पर जहां हिंसक आदि पद्धति से उसकी उत्पत्ति हुई औषधि की, उसका बंध आपको फिर से हो जाएगा और उस वो गुण भी नहीं छोड़ेगा आपका। इसलिए दवाई भी अपना गुण नहीं छोड़ती है और उसकी उत्पत्ति जिस प्रकार से हिंसा आदि से वो भी अपना गुण नहीं छोड़ती है, दोनों अपना गुण छोड़ते नहीं है। इसलिए कहते हैं कि औषधि आदि करो, पर कैसी करो, Krupaludev ने इतना स्पष्ट कहा है इसमें कि जिस प्रकार से निर्वद्य औषधि, गृहस्थ को कैसे औषधि करनी चाहिए, निर्वद्य औषधि जिस प्रकार से करनी है तो उसमें किसी प्रकार से कोई वांधा नहीं है। पर जानकारियां करना कि भाई ये ये दवाई ले रहे हैं, कैसे बनी है, किस प्रकार से क्या है। अपने तो देहाध्यास ज़्यादा है ना, कुछ भी दे दो आप तो, मेरे तो अभी दवाई करने तो ऐस, इतना आसक्ति देह के प्रति मुमुक्षु साधक को नहीं होती। मेरी बीमारी मुझे ठीक करनी है वो ठीक बात है, परंतु जैसे तैसे ठीक नहीं करूंगा मैं। योग्य रीति से सात्विक दवाई औषधि अगर कोई मिलती है तो हम उस दवाई उस बीमारी को ठीक करेंगे, नहीं तो किसी को मार करके हमें जीना नहीं। किसी को मार करके क्यों जिए अपन, और अपना जीवितव्य तो किसी के औषधि के ऊपर भी डिपेंड नहीं है। जैसा है Krupaludev ने सात सौ बहत्तर में तो इतना अच्छा लिखा है, सात सौ बहत्तर, सात सौ चौहत्तर और सात सौ चौहत्तर। मेरी इच्छा थी कि मैं इनको उसको पढ़ूं क्योंकि विषय चल रहा है, पर वो इतना सारा लंबा है ना कि पढ़ लेना, उसमें सारी स्पष्टता हो जाती है, बैलेंस रख करके सब लिखा हो।
इसलिए साव, इसलिए व्यक्ति को यूं लगता है कि मेरी बीमारी तो उतर गई, पर वो बीमारी उतरी, परंतु अगर आपकी वो औषधि हिंसक तरीके से बनी है तो वापस वो आपको अन्य तरीके से आएगा। उस पाप का बंद हुआ ना आपका, तो वो तो एक बीमारी उतरी, दूसरी बीमारी तैयार है आपके पास, फिर वो उतरी, तीसरी बीमारी तैयार है, सिर दर्द उतरा, बाकी बीमारी तैयार है आपकी सारी की सारी, और वो बीमारियों में घुसता जाता है। मैंने तो प्रत्यक्ष देखे हैं ऐसे, एक दवाई कराओ उसकी ठीक होती है, उसके साइड इफेक्ट्स होते हैं, दूसरी दवाई कराओ और वो बीमारियों में व्यक्ति घुस रहा है, निरंतर घुस रहा है। उसको यूं लगता है कि मेरे ये दवाई लेने से ठीक रहेगा, ये दवाई ले, ऐसा नहीं है, समता परिणाम में आता नहीं है। छोड़ो इसको, बहुत किया आपने, थोड़ा शांति से रहो, आने दो उसको भी देखते हैं अपन। तो धीमे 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 वो जैसे ही समता में आता है ना, उसके असाता का संक्रमण होने लगता है, साता में आने लगता है। धैर्य रखना पड़ता है उतनी देर तक। अब जो रख पाता है वो जीत लेता है, और जो रख नहीं पाता है वो ऐसा अंदर घुसता है कि उसको उस पाप का विपाक निकलने ही नहीं देता, और अंततः वो लास्ट स्टेज तक वो औषधि सेवन करते करते ही मरता, मर जाता है वो व्यक्ति। और अर्थ ध्यान करके क्या मालूम कहाँ कौन सी गति होगी, इसलिए सावधान होना चाहिए। अब कहते हैं उपादान को जागृत करके नहीं निमित्ताधीन रहे। हाँ। किसको जागृत करना अपने? उपादान को जागृत करके नहीं निमित्ताधीन रहे। अपने अपने अंदर की शक्ति को जागृत। आत्मा में अनंत शक्ति है। मुझे खुश होने के लिए, प्रसन्न होने के लिए क्यों किसी दूसरे द्रव्य की आवश्यकता पड़ती है, ये आत्मा को पूछे अपन। जैसे अभी मुझे खुश होना है, प्रसन्न रहना है, तो अच्छा सुख गुण कहाँ है, बाहर है कि अंदर है? सुख गुण तो आत्मा के अंदर है ना, क्योंकि सुख आत्मा के अंदर से आता है। अब जो आत्मा में है उसको बाहर की वस्तु की जरूरत कहां से पड़ी? पर हमारा सुख है वो निमित्त से आता है। सुख क्या कहो उसको, सुखाभास कहो। <laughs> वो दुखी है एक प्रकार का, दूसरे की आवश्यकता हमको पड़ती। तो अपने आत्मा को पूछना चाहिए कि मुझे क्यों दूसरे की आवश्यकता पड़ती? प्रसन्नता के लिए, जीने के लिए दूसरे की इस द्रव्य प्राणों को टिकाए रखने के लिए चलो भोजन की आवश्यकता पड़ती है तो कोई दिक्कत नहीं ना, पुद्गल को पुद्गल की आवश्यकता पड़ती है, पर जीव को पुद्गल की क्यों आवश्यकता पड़े? जीव को खुश होने के लिए, प्रसन्न होने के लिए दूसरे की क्यों आवश्यकता पड़े? ये आत्मा को पूछेंगे तो जीव स्वभाव में आ जाता है, उसका वैराग जागता है, उसकी स्वाधीनता जागती है।
आप चार लोग मेरे को मिलोगे तो ही मैं खुश होऊंगा क्या? मैं अकेला बैठा बैठा खुश नहीं रह सकता क्या? किसी को होता है ना विरह, घर से अलग हो जाता है अथवा मित्रों से अलग हो गया अथवा कहीं चला गया तो बहुत दुखी होता है। तो उसने कितना दूसरे से बांध रखा है, दास बन गया है, दूसरे लोगों का दास बनाए, इंद्रियों का दास बनाए, विषयों का दास बनाए। एक चाय जैसी वस्तु नहीं मिलती है ना, व्यक्ति दुखी हो जाता है। एक चाय जैसी वस्तु, पुद्गल, जो जीवन के लिए उपयोगी भी नहीं है, जीवित होने और पेट भरने के भी काम नहीं आती है, ऐसी वस्तु के लिए भी दास बन जाता है। वो जब तक नहीं मिलती है तब तक ज्ञान ध्यान में मन नहीं लगता उसको। अब कितना कितना व्यक्ति गिर चुका है एक छोटी सी वस्तु के कारण से। आपको ये जो नशे करते हैं ना, उनको पाउच, अभी ये लॉकडाउन में नहीं मिल रहा था ना तो लोग पागल हो गए थे, क्योंकि जिसको पाउच खाने की आदत है, दारू पीने की आदत है, ये सब नहीं मिले तो कैसा हो उसको। जब जिसको रोज दारू पीना पड़ा उसको बंद कर दिया, दारू नहीं मिला तो मर जाता वो। उसका सुख कहाँ था? उस निमित्त में मान रखा था। तो कहते स्वाधीनता को जगाओ। कब तक हम दूसरों के सहारे जीते रहेंगे? हम अब किसी के सहारे जीना, अपने सहारे जीना। हमको केवल एक देवशास्त्र गुरु इतना चाहिए बस, और हमें हमारे सत्संगी लोग हो बस इस काल में, वो भी हो। बाकी अच्छा काल हो तो हमको तो एक एकल विहारी हो जाएंगे, जंगल में चले जाएंगे, हमको सत्संगियों की भी जरूरत नहीं उस समय। पर इस काल में सत्संगियों की जरूरत पड़ती है, क्योंकि हमारा सहनन ही है, अकेले रह नहीं सकते और उससे एनर्जी चाहिए अपने को। देव शास्त्र गुरु और धर्मात्मा बस, और क्या चाहिए अपने को। इसके अलावा जहां जहां से भी हम प्रसन्नता लेते हैं वो सब हमारी मूढ़ता है, वो सब हमारा दासत्वपना है। खुश होना है तो कोई बात नहीं, अपना अपसेट हो गए, किसी महात्मा के पास जाके बैठ जाओ, सत्संगी के पास जाके बैठ जाओ, मेरा मन नहीं लग रहा, दो चार तत्व की बातें करेंगे वो स्थिर कर देगा। पर दूसरी तरफ नहीं, संसार की तरफ नहीं। इतना ये निमित्ताधीन वृत्ति टालने के लिए ये सब चीजें हैं। उपादान को जागृत करके नहीं निमित्ताधीन रहे। राग द्वेष भावों को तजकर नूतन कर्म विलीन करें। राग द्वेष आदि भावों को तजकर नया कर्म है उसको, क्योंकि कर्म का उदय आता है ना, उस समय हम राग द्वेष करते हैं तो नया कर्म बंधता है। अगर उसमें हम कोई प्रतिक्रिया राग द्वेष अच्छा बुरा नहीं करते हैं, इष्ट अनिष्टपना, तो नया कर्म बनता नहीं है। तो
ये लिखा है, સમભાવ રીતે કર્મ ભોગવી લેવાય તો નવા કર્મ ન બંધાય.
हाँ नवा कर्म बंधाए।
पर राग द्वेषों की भी बहुत सी श्रेणियां हैं। व्यक्ति को यही पता नहीं है कि राग हो रहा है पर ऐसा मारे तो क्या राग है, मैंने तो क्या राग है, तो राग का सूक्ष्म स्वरूप समझा ही नहीं है व्यक्ति ने। जहां भी उपयोग का प्रवाह पर की तरफ है वो सब रागी है। इष्ट बुद्धि से उपयोग का प्रवाह, चित्त का प्रवाह दूसरे की तरफ है, वो सब राग है। और अनिष्ट बुद्धि से उपयोग का प्रवाह, चित्त का प्रवाह दूसरी तरफ है, वो सब द्वेष है। अब ये राग और द्वेष की व्याख्या है, उसमें सारे राग है, सब सब तरफ से दूसरों का चिंतन जहां भी चल रहा है वहां राग है और वहां द्वेष है। हाँ, इष्ट अनिष्ट होने से चल रहा है तो है ही राग और द्वेष है इसमें। जिनवर कहते विजित मनावह मुक्ति रमा को शीघ्र वरे। जो उदय कर्म के उदय के समय में समता भाव धारण करते हैं, राग द्वेष नहीं करते हैं, अपने स्वरूप में लीन रहते हैं, वो कैसे हैं? विजित मना, जिन्होंने अपने मन को जीत लिया है। मन को जीतना ही मोक्ष का मार्ग है। इसलिए इसको बराबर पकड़ के रखना कि मेरा मन कहाँ जा रहा है। कभी-कभी मन ख्याली पुलाव बनाता है, तरंगे तरंगों में रहता है, वहां भी मजा आता है उसको। अलग-अलग प्रकार की कल्पनाएं करने में भी व्यक्ति को बहुत मजा आता है। अब उसमें दूसरा पाप तो कुछ नहीं कर रहा है, वो किसी का बुरा भी नहीं सोच रहा है, कुछ ऐसा नहीं कर रहा है, पर कल्पनाएं कर रहा है बस। उससे वो भी अपध्यान कहलाता है। कौन सा ध्यान है वो? अपध्यान, अनर्थ दंड उसको कहते हैं। सारा उपयोग को हमेशा चित्त को देखना, क्या विचार चलते। जैसे ही स्वरूप जागृति हुई तो तुरंत ही आनंद की लहर आती। कहाँ क्या कर रहा था यार, क्या विचार कर रहा था इतनी देर तक, <laughs> समझ में नहीं आया, और उस विचार से क्या लाभ है इस आत्मा का। तो तुरंत व्यक्ति स्वसन्मुख होता है। इतनी देर तक आर्त ध्यान किया, तुरंत उसका पचखाण करता है व्यक्ति और फिर धर्म ध्यान में लगता। ये 24 घंटे का अपनी साधना है। जहां जहां भी मन प्रवाहित होता है, ढीला पड़ता है, उसको जरा कसना, कसावट। चलो आगे 44, एक एक लाइन चलिए।
कर्मयान पर संसारी जन बैठ चतुर्गति सैर करे।
कर्मयान पर संसारी जन बैठ चतुर्गति सैर करे।
ज्ञान नाव पर ज्ञानी बैठे भव समुद्र से तैर रहे।
ज्ञान नाव पर ज्ञानी बैठे भव समुद्र से तैर रहे।
एक कर्म फल का रस चखता, एक शिव फल रस पीता है। एक कर्म फल का रस चखता, एक शिव फल रस पीता है। जन्म मरण करता अज्ञानी, ज्ञानी शाश्वत जीता है।
जन्म मरण करता ज्ञानी, ज्ञानी शाश्वत जीता है।
कर्मयान पर संसारी जन बैठ चतुर्गति सैर करे। ज्ञान नाव पर ज्ञानी बैठे भव समुद्र से तैर रहे। एक कर्म फल का रस चखता, एक शिव फल रस पीता है। जन्म मरण करता ज्ञानी, ज्ञानी शाश्वत जीता है। जन्म मरण करता ज्ञानी, ज्ञानी शाश्वत जीता है। सब समय सार की गाथा है, एक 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 गाथा लिखी है। બીજી વાર તો બધા સાથે બોલો। कर्मयान पर संसारी जन बैठ चतुर्गति सैर करे, घूमता है। किसके ऊपर बैठ के घूमता है? कर्म यूपी रूपी यान पे बैठ करके एरोप्लेन में बैठता है और सारी दुनिया का वो सैर करता है। कहाँ कहाँ तक सैर करता है वो? उपमिति भव प्रपंच में सब बताया था वो कहाँ कहाँ से आया है ये जी। भव परिभ्रमण का पंच परावर्तन है ना, उसका वारंवार चिंतन करना चाहिए। उसका चिंतन करने से बहुत ही संवेग निर्वेद भाव पैदा होता है कि कैसे यह जीव अनादि काल से तो निगोद पर्याय में ही रहा है। निगोद किसे कहते हैं? ये सबके लिए नया शब्द होगा। निगोद का अर्थ होता है, गोद शब्द के आगे नि उपसर्ग लगाए, उससे निगोद बना।
गोद किसको कहते हैं? आश्रय। गोद में आता है ना बच्चा, बाकी गोद में आता है। आश्रय देने को नाम गोद कहते हैं। तो जहां एक शरीर अनेक जीवों का आश्रय देता है, ऐसे शरीर में जहां एक में होकर के अनेक जीव रहते हैं, उस पर्याय का नाम निगोद है। उस शरीर को निगोद कहते हैं कि एक शरीर में अनंत जीव रहते हैं, एक दूसरे में पड़े हुए हैं, और क्या कर रहे हैं वो? नित्य जन्म मरण कर रहे हैं। अच्छा, जीना मरना किसी को अच्छा नहीं लगता। एक श्वास में कितनी बार मरता है वो? अट्ठारह बार जीता है, अट्ठारह बार मरता है। वहीं के वहीं, कहीं दूसरी जगह जा ही नहीं रहा वो, वहीं के वहीं उसी शरीर में मर रहा है, मर रहा है, जी रहा है, मर रहा है, जी रहा है, मर रहा है, और जन्म मरण के दुख को वो वेदन कर रहा है। उस, उस निगोद पर्याय से हम निकले हुए हैं। <laughs> हमारा मूल निवास स्थान कौन सा है? ये निगोद पर्याय से। निगोद के जीव निगोद शरीर में रहते हैं। प्रश्न ऐसा है कि निगोद के जीव रहते हैं क्या? तो निगोद के जीव निगोद शरीर में रहते हैं। हाँ, मैं बता रहा हूं आपका प्रश्न का क्षेत्र को क्षेत्र कहाँ रहते हैं? तो नित्य निगोदिया जीव और इतर निगोदिया जीव दो प्रकार के होते हैं। तो निगोद के जीव सबसे पहले तो सारे संसार में, विश्व में रहते हैं। कोई जगह ऐसी नहीं है जहां निगोद का जीव नहीं है, सब जगह निगोद के जीव हैं। अब नित्य निगोद किसे कहते हैं, इतर निगोद किसे कहते हैं? कि जो जीव हमेशा उस निगोद पर्याय में ही रहा है, उस पर्याय को छोड़ता नहीं है, भले वो यहां पर है, पर यहां पर स्थित जो निगोद का जीव है, परंतु उस निगोद पर्याय को उसने कभी नहीं छोड़ा है, तो वो नित्य निगोदिया कहलाता है, और वो छोड़ेगा भी नहीं कभी उसको, वो उसी पर्याय में रहेगा। ऐसे सारे सारी दुनिया में सब जगह नित्य निगोदिया जीव भी है। और एक ये जो भूगोल में जो सातवीं पृथ्वी है तमतम प्रभा, उसके नीचे एक राजू प्रमाण जो क्षेत्र है वो उसको कल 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 प्रभा नाम है उसका, वो जमीन नहीं है, भूमिरहित स्थान है। वहां पर ये निगोदिया और पंचस्थावर जी वहां पर भी रहते हैं, ठसाठस भरते हैं, भरे हुए थे, परंतु वहां से ऊपर आते हैं ऐसा नहीं है। कोई एक जीव सिद्ध हुआ तो जो निकलना है वो कहीं से भी, यहां का जीव भी यहां से निकल करके वो स्थावर राशि में आ जाएगा, अर्थात वो व्यवहार राशि में आ जाता है। वहां से निकल करके सबसे पहले किसमें जाएगा? वो एकेंद्रिय में। एकेंद्रिय में किसमें? पृथ्वी कायिक।
पृथ्वी कायिक मतलब पृथ्वी ही जिसका शरीर है, ऐसा जीव, उसको पृथ्वी कायिक कहते हैं। तो रेत हो कि पत्थर हो कि बालू मिट्टी हो कि ऐसे बहुत सारे जो समुद्र में जितने भी वो रत्न मिलते हैं ना, चाहे हीरा हो कि मोती हो कि माणिक हो कि सीप हो, ये सब पृथ्वी कायिक है, ये सब जीव। और उसमें ये जीव अनंत काल तक रहता है। फिर जल कायिक बनता है। जल ही जिनका शरीर है वो अपनों को जल रूप शरीर धारण, जैसे अपना ऐसा औदारिक शरीर है ना, वैसा उनका शरीर जल है, तो वो जल रूप में रहते हैं। चाहे समुद्र का जल हो, चाहे सामान्य पानी हो, खारा पानी हो, मीठा पानी हो, पोखर का जल हो, कीचड़ का पानी हो, सब जगह ये जल का एक जीव है, अनंत काल तक उसमें रहता है। फिर अग्नि का एक बनता है। अग्नि ही जिनका शरीर है उसको अग्नि का एक कहते हैं। अलग अलग प्रकार की जितनी एक दावा अग्नि है कि वड़वा अग्नि है कि जठरा अग्नि है कि सामान्य अग्नि है कि ये सब उस अलग अलग रूप धारण करता है ये जीव। तो अग्नि का एक बनता है। फिर वायु का एक बनता है, घूमने घूमता फिरता है। वायु भी दो प्रकार की होती है, एक स्थिर पवन होती है और एक अस्थिर पवन होती है। वात वालों की जो पवन है वो स्थिर है, वो अपनी जगह ही रहती है। बाकी जो पवन है वो अस्थिर है, तो वहाँ डोलता रहता है, वायु को शरीर बनाता है, अनंत काल तक उसमें डोलता रहता है। फिर वनस्पति काय बनता है, तो एक साधारण वनस्पति उसको निगोद कहते हैं, और फिर प्रत्येक वनस्पति ये ये पेड़ बनते हैं, कभी आम बनाना, कभी नींबू बनाना, कभी घास बनाना, कभी क्या बनाना, इसमें बनता रहता है। एक पर्याय को छोड़ के दूसरी, दूसरी को छोड़ के तीसरी, तीसरी को छोड़ के, ऐसे वनस्पति के दस लाख प्रकार है, प्रत्येक वनस्पति के दस लाख प्रकार। और हाँ हाँ सब अलग अलग प्रकार, चौरासी लाख इसी प्रकार से होते हैं। पृथ्वी कायु के सात लाख, जल कायिक के सात लाख योनि, फिर तेजस कायिक के सात लाख योनि, फिर वायु कायिक की सात लाख योनि, और फिर वनस्पति काय में जो अलग अलग प्रकार की उसमें दस लाख प्रत्येक की और अलग अलग प्रकार से ऐसे हैं। फिर द्विइंद्रिय की दो इंद्रिय मिलती है उसको, अकाम निर्जरा करता रहता है, कर्मों को भोगता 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 क्या करता है, वो ऊपर आता है, क्योंकि भोग लिया इसके बाद नया कर्म वैसा नहीं बन रहा है उसका, थोड़ा कम स्थिति अनुभाग का बनता है, इसलिए वो ऊपर ऊपर आता है, तो उसको त्रस पर्याय मिलती है। तो दो इंद्रियों में जाता है अनंत काल तक, दो इंद्रियों में वो कभी पेट का कीड़ा बनता है ना, कभी विष्ठा का कीड़ा बनता है ना, कभी कीड़े बनता रहता हो। फिर बहुत काल गुजरने के बाद वापस तीन इंद्रिय वाला होता है, फिर वो कभी चींटी बनता है ना, कभी कन खजूरा बनता है ना, ये छोटे छोटे जो जीव, कभी जू वगैरह होती है ना, ये सब तीन इंद्रिय जीव होते हैं और लोग मारते पीटते हैं, कुछ नहीं। फिर चार इंद्रिय वाला बनता है, ये सब दो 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 लाख योनियां हैं। चार इंद्रिय, दो लाख प्रकार के चार इंद्रिय, दो लाख प्रकार के तीन इंद्रिय, दो लाख प्रकार के दो इंद्रिय, ऐसे जीव अलग अलग, अपने को तो थोड़े ही दिखते हैं। ऐसे वारी वारी से वो जन्म लेता रहता है अलग प्रकार। फिर कोई भव मिलता है उसको तो असंगनी पंचेंद्रिय में जाता। पंचेंद्रिय तो होता है जानवर, कुत्ता, बिल्ली, ये तो कुछ तो इसमें मन वाले होते और कुछ अमन वाले होते। जिनका मन नहीं होता है, विचार नहीं शक्ति, विचार शक्ति नहीं होती है, उसको असंगनी असैनी पंचेंद्रिय कहते हैं। जैसे पानी में रहने वाले मेढक, पानी में रहने वाले सांप, कुछ पक्षियों की जातियां, ये सब पंचेंद्रिय तो है पर उनके मन नहीं है, सोचने विचारने की शक्ति नहीं। फिर अकाम निर्जरा करता करता संगनी पंचेंद्रिय तिर्यंचों में आता है। यहां आकर के वो थोड़ा पावरफुल होता है, अब बुद्धिपूर्वक पाप करता है। क्यों? क्योंकि इसके पाप करने के संस्कार हैं। क्यों? क्योंकि एक जीव दूसरे को खा करके ही जीवित है। <laughs> यहाँ तो पाप के ही संज्ञा पड़ी हो ना, वहां पुण्य तत्व को तो जाना ही नहीं है उसने बुद्धिपूर्वक। तो पाप के संस्कार हैं, इस कारण से वो जैसे ही संज्ञी बनता है तो वो हिंसा आदि विशेष करता है, संकल्प पूर्वक की करता है, और उसके कारण से नरक में जाने के योग्य अब बनता है। वो नारकी जीव होने के योग्य वो अब बनता है, और यहां से वापस नरक में जाता, वहां से अकाम निर्जरा करके वापस तिर्यंच में आता है। और ऐसा करते कोई पुण्य योग मिला, कोई अच्छी जगह मिल गई, जैसे कोई तिर्यंच होते हैं ना, उनको कोई अच्छी जगह, अच्छा व्यक्ति ऐसा मिल गया, तो उससे उनके कषाय मंद पड़ती है। जैसे कि कोई तिर्यंच यहाँ आ गया आश्रम में, अब उसकी कषाय मंद हो गई, किसी ऐसे घर में चला गया कि जहाँ सज्जन लोग हैं, उसके बीच में रहता है, जैसे ये गाय हैं, भैंस हैं, पालतू बनाते हैं, इनकी कषाय मंद होती है। तो मंद कषाय से फिर क्या है, मनुष्य जीव, मनुष्य योनि का, मनुष्य आयु का बंध करता है, और फिर वो मनुष्य बनता है। मनुष्य बन के जब अज्ञान है, इस कारण से फिर से, क्योंकि पहले तो पशु में तो इच्छाओं को दबा रखा था ना, अपने घर में भैंस है उसको बांध के रखा है अपने, अपने घर में गाय है उसको बांध के रखा है अपने, उसको सब कुछ भोगने की इच्छा है जो आप भोगते हो, परंतु बांध के रखा है, कर सकता नहीं है, तो वो इच्छा को दबाता है। अब जैसे ही ऐसे ऐसी पर्याय मिलती है ना उसको कि जहां अपनी इच्छा पूरी कर सकते हैं, तो वो अतृप्त वासनाएं वापस जागती हैं। तो मनुष्य पर्याय में जितनी अतृप्त वासनाएं हैं वो सबसे अधिक मनुष्य पर्याय में उसके, क्योंकि यहां वो कर सकता है, सब कुछ कर सकता है। पशु योनि में वो इतना नहीं कर सकता था जितना मनुष्य योनि में कर सकता है। अज्ञान के संस्कार हैं, इसलिए फिर क्या करता है, बहुत पारंपरिक भोगों को इकट्ठा करता है।
पारंपरिक विलासिता की सामग्री को इकट्ठा करता है और वापस कहाँ जाता है? नरक की सैर करने के लिए वहां से वापस आता है। वापस आकर के कोई धर्मात्मा पुण्यात्मा का कोई ऐसा योग मिल गया, थोड़ा सत्संग आदि मिल गया, तो कभी कदाचित देवगति का आश्रय कर लेता है, तो वो देवगति में जाता है। अब क्योंकि ज्ञान नहीं है ना उसके पास, इसलिए देवगति में पुण्य किया भोग हैं बहुत सारे, और फिर से वो भोगों में लगता है और अच्छी तरह से लगता है, क्योंकि वहां तो भोग सामग्री को कोई छीनने वाला भी नहीं है। यहाँ जैसा कंपटीशन है वहाँ कोई कंपटीशन नहीं है, वहाँ तो आपको भोग सामग्री निराबाध रूप से मिलती है और कोई रोक टोक नहीं है, बेरोक टोक स्वच्छंद भोग संस्कृति है वहाँ तो, योग संस्कृति कुछ नहीं है यहाँ तो। और इस कारण से फिर वो लंपट होता है इसका, और लंपट होकर के सारा पुण्य खत्म कर देता है। और सारा पुण्य खत्म करके कहाँ आता है वो वापस? जहां से चालू किया था वहां से वापस। और फिर ये परावर्तन, यों परिवर्तन पूरे करे। छह ढाला की पहली ढाल है ये, ये पहली ढाल का सार बताया है। इस प्रकार से ये जीव है वो भव परिभ्रमण करता है, फिर वापस से यात्रा यहाँ की चालू। अब इस घन चक्कर में से, इस चक्रव्यूह में से कैसे निकलना? कोई ज्ञानी पुरुष मिलता है, कोई ऐसे जिनेंद्र देव की वाणी मिल जाती है, तो इस चक्कर से व्यक्ति निकल सकता, अगर वो समझे तो निकल सकता है, उसका लाभ उठाए तो निकल सकता है।
मोक्ष मार्ग प्रकाशक में बताया है कि जीव त्रस पर्याय में कितना समय रहता है। जैसे पृथ्वी पर पत्थर पड़ा हुआ है, उसको आकाश में उछालो तो वो आकाश में कितना समय टिकता है, उतनी ही त्रस पर्याय है।
हम्म, उतना ही त्रस पर्याय।
बाकी पृथ्वी पर रहा है पत्थर, वो सब उसकी स्थावर पर्याय ही है। कितना कितना आश्चर्यकारी है, दुर्लभता।
बहुत अच्छी बात नहीं कि त्रस पर्याय मतलब दो इंद्रिय, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय, पांच इंद्रिय, मनुष्य आदि में कितना रहता है व्यक्ति? तो जैसे आपने पत्थर ऊपर उछाला और वो हवा में कितनी देर रहेगा? क्षणिक रहेगा, वापस पृथ्वी पर आएगा। इतनी देर तक कि इस जीव को इस परावर्तन में, एक परावर्तन में उसको इतनी त्रस जीवन में त्रस पर्याय मिलती है। दो हजार सागरोपम जिसको कहते हैं ना अपन,
और त्रस उसमें अपने को ये सब मिल गया, वो कितनी बड़ी दुर्लभता है।
इतना। और उसमें मनुष्य मिलना तो बहुत कठिन, और मनुष्य में भी धर्म मिलना, आर्य क्षेत्र में पैदा होना वो बहुत कठिन। आर्य क्षेत्र में पैदा हुआ तो भी आर्य कुटुंब में पैदा होना वो बहुत कठिन है, और वहां भी धर्मात्मा कुटुंब में पैदा होना वो कठिन है, और वहां भी ऐसा पूर्ण वितराग होने का मार्ग जहां पर है, ऐसे वितराग धर्म को मानने वाले कुटुंब में पैदा होना ये तो महान पुण्य का काम है। और उसमें भी उसके ऊपर श्रद्धा हो जाना ये तो बहुत महान काम है। और उसमें भी उस श्रद्धा के अनुसार संयम धारण करना, ये तो सबसे अधिक काम है। ये, ये सब उत्तरोत्तर क्या है? दुर्लभता है, इसलिए मत चुके चौहान। ये मनुष्य के वास्तव में केवल 48 भव ही नहीं होते हैं, उसका एक, एक कालखंड मिलता है उसको। उस कालखंड में अगर इसने बड़ी बड़ी आयु प्राप्त नहीं की तो उस 48 के बजाय 100, 200, 500 संख्या भव तक हो जाते हैं उसके मनुष्य के। उस आयुष्य को अब आपको एक पल्योपम आदि की एक विशिष्ट आयुष्य है, उसको उतनी मिलती है मनुष्य भव की, बाकी सब में। तो अब आपने भोग भूमि में जन्म लिया, उत्तम भोग में 3 पल्ली आयु तो वहीं खर्च कर दी, तो आपके भव मनुष्य भव कितने मिलेंगे आपको? फिर आपने विदेश क्षेत्र में जन्म लिया, वहाँ पूर्वों की आयु होती है, वहाँ खर्च कर दी, तो आपके वो 48 भव भी पूरे नहीं होंगे वो तो। परंतु अगर आप कम कम आयुष्य वाले मनुष्य होते हो तो 48 से ज़्यादा भी हो सकते हैं। मनुष्य बनने के आयु फिक्स है आपकी, मतलब कालखंड फिक्स है। 48 भव वाला कोई सिद्धांत नहीं है, परंतु वो मैक्सिमम ऐसा निकालो सामान्य रूप से तो 48 निकल सकता है। कहाँ से निकला वो तो मुझे पता नहीं उसका। हाँ, उतने में ही मनुष्य की भी फिक्स है, इतने मनुष्य पर्याय उसको 2000 सागरों, दो सागर नहीं, 2000 सागरोपम बहुत होता है। एक सागर कितना होता है वो दिमाग खराब हो जाता है अपना। एक मनुष्य भव से दूसरा मनुष्य भव मिलता है कि नहीं मिलता, ऐसा प्रश्न है तो मिलता है। एक भी मिलेगा, एक से दूसरा भी मिलेगा, तीसरा भी मिलेगा, चौथा भी मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, मिल सकता है, क्यों नहीं मिल सकता है? हाँ, बस इतना ही है कि मिथ्या दृष्टि रहना पड़ेगा, ये कंडीशन है आपकी। एक मनुष्य भव से दूसरा मनुष्य भव पाना है तो आपको मिथ्या दृष्टि रहना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप सम्यक दृष्टि हो गए तो नियम से आपको देवगति में जाना पड़ेगा, ये नियम है। क्यों? क्योंकि आप सम्यक दृष्टि जो पुण्य इकट्ठा करता है, बांधता है, वो मनुष्य में इतने भोग सामग्री है ही नहीं कि उस भोगों को भोगने के लिए वो मनुष्य गति में जाए। उस भोगों को भोगने के लिए, उस पुण्य को खत्म करने के लिए उसको देवगति में ही जाना पड़ेगा। वहीं पर उसके योग्य सारी साधन सुविधाएँ हैं। हाँ, बिल्कुल कर सकता है। जैसे ऐसे ही तो करते हैं जीव। एक मिथ्या दृष्टि जीव है, उसने एक भव में उसका काम नहीं हुआ तो दूसरे भव में कर लेगा। इसमें क्या है, दूसरे भव में नहीं हो तीसरे भव में भी कर लेगा। मिलेगा कि नहीं वो तो उसके परिणाम के आधार पर है। हाँ, तो जिसके भद्रिक परिणाम होते हैं ना, अल्पारंग अल्पारम परिग्रहत्वम मनुष्यायुष्य, अल्प आरम और अल्प परिग्रह मतलब सादगी पूर्ण जीवन जीने वाला, सादा जीवन उच्च विचार, ये कहाँ जाएगा? ये इसको मनुष्य भव मिलता है। फिर दूसरा कारण का है? स्वभाव मार्दवम च। स्वभाव से ही जो कोमल है, एकदम सौम्य है, किसी को दुखी करने की उसके स्वभाव से ही इच्छा होती नहीं, वो भी मनुष्य बनेगा। परंतु मनुष्य बन करके फिर बहुत अधिक पुण्य कमा लिया, फिर देव बनना पड़ेगा आपको। वो तो ऐसा ही है, क्योंकि वहां जाकर के तो देव पर्याय को खराब तो है नहीं। सम्यक दर्शन यहाँ भी प्राप्त कर सकते हैं, सम्यक दर्शन वहां भी प्राप्त है। धर्म के संस्कार है तो चांसेज वहां ज़्यादा अच्छे हैं। क्यों ज़्यादा अच्छे हैं? क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो न तो साक्षात केवली हैं, न गणधर हैं, न ऐसे आचार्य हैं बड़े बड़े। इसलिए हमको कोई कहे ना कि तीर्थंकर देव ऐसे होते हैं, ऐसे समोशरण में विराजमान होते हैं, परमौदारिक शरीर होता है, ऐसा उनका केवल ज्ञान होता है, तो अभी लोगों को विश्वास नहीं होता है। परंतु देव पर्याय में जाकर के साक्षात वहां समोसरण में देखेगा ना, को मैंने जो पहले सुना था, ज्ञानार्णव में लिखा है ऐसे, पर समय सार की टीका में जैसे महाराज ने, मैंने जो पहले से देख सुना था आचार्यों से, गुरुओं से कि भगवान ऐसे होते हैं, आज मैं साक्षात देख रहा हूं उनको। ऐसे उनके चतुर्मुखी ऐसे भगवान होते हैं और वो समोशरण में विराजमान है, परमौदारिक शरीर है, न ऐसे बारह सभाएं हैं, न इस प्रकार से दिव्य ध्वनि निकल रही है, सारा आज मैं साक्षात देख रहा हूं। ऐसा करके वो सम्यक दृष्टि हो जाता है। उनकी बात परम सत्य है और वहां सम्यक दर्शन प्राप्त कर लेता है, उसी समोशरण में ही प्राप्त, क्योंकि अब तक उसको संशय था, अब देख लिया ना साक्षात उसने, इसलिए संशय रहा नहीं। इसलिए ये पर्याय भी उत्तम है। इस प्रकार से परिभ्रमण, बच्चे बहुत घूम लिए अपने। बाह्य पदार्थ बहु बहु जोया, भटकी बारे बारे, अंतर शोध चलावाने हवे, अंतर शोध चलावाने हवे, भीतर वळशो क्यारे नेणा, भीतर वळशो क्यारे नहीं हणा, भीतर वळशो क्यारे। शंख छीप अग णित वीण्याही, सागर ने पग थारे, शंख छीप अग णित वीण्याही सागर ने पग थारे। मोती लेवा मेहरामण माँ, मोती लेवा मेरा मण माँ, मज्जन करशो क्यारे नैणा भीतर वळशो क्यारे, नैणा भीतर वळशो क्यारे। जा वाणी के ज्ञान से सूझे लो कालो, सो वाणी मस्तक नमो सदा देत हूँ। हे जिन वाणी भारती तो ही जपो दिन रैन, जो तेरा शरणा लगे सो पावे सुख चैन। देव भजो अरिहंत को गुरु सेवो निर्ग्रंथ, दया धर्म पालूं सदा यही मोक्ष का पंथ। नौ नमस्कार महामंत्र। आत्म अनुसंधान। ओम शांति शांति शांति। जय सद्गुरु।